हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। दोस्तों आज का ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ वायरल जुकाम के बारे में। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा सर्दी जुकाम बुखार को ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयां दिया जाता है, सारी की सारी बात आप लोगों को एक ही वीडियो में बताऊंगा। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कोशिश करना कि एक बार इस वीडियो को पूरा जरूर देख लेना। अगर आप मेडिकल के प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं तब तो जान लीजिए आज का वीडियो बेहतरीन है आप सभी लोगों के लिए, इसके बारे में आपको पूरी तरह से जानकारी रहना ही चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। लेकिन स्टार्ट करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना यह है कि सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy के इस चैनल पर यह वीडियो बनाया जाता है केवल और केवल मेडिकल छात्रों के नॉलेज के लिए। कोई भी दवा अपने से ना इस्तेमाल करें बिना डॉक्टर के सलाह के। दोस्तों सबसे पहली बात यहाँ पर यह आता है कि अगर किसी को बुखार हो जाता है तो बुखार को ठीक करने के लिए पैरासीटामॉल मेडिसिन दिया जाता है। ये तो सभी लोगों को पता ही होगा कि पैरासीटामॉल का क्या काम होता है। पैरासीटामॉल का दो काम होता है, ये हमारे शरीर के टेम्परेचर को भी मेंटेन करने का काम करते हैं और प्लस अगर हमारे शरीर में पेन भी हो रहा है, हल्का फुल्का दर्द भी हो रहा है, तो उसको भी ये ठीक करने का काम करते हैं। तो पेन और फीवर को ठीक करने के लिए दिया जाता है पैरासीटामॉल टैबलेट। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर उसको जानने से पहले, सारी दवाइयों की नॉलेज को जानने से पहले हम लोग यहाँ पर ये जान लेते हैं कि अगर किसी को जुकाम हो जाता है तो उनमें क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं, और लक्षण को जानने के बाद फिर हम लोग सारी की सारी दवा के बारे में तुरंत बात करना स्टार्ट कर देंगे। दोस्तों अगर किसी को जुकाम हो जाता है, सर्दी हो जाता है, तो उनमें क्या-क्या लक्षण देखे जाते हैं। अगर हम लक्षण की बात करें तो बहुत सारे लक्षण देखे जाते हैं, जैसे कि उनके नाक से पानी बहने लगेगा, उनका गला खराब होने लगेगा, उनका नाक जाम होने लगेगा, उनके सर में दर्द होने लगेगा, उनको छींक भी बहुत ज़्यादा आने लगेगा और बुखार भी हो जाता है, जिसके लिए उनको दिया जाता है एंटीबायोटिक मेडिसिन। उसके बाद दिया जाता है उनको एलर्जी की दवाइयाँ, उसके बाद उनको दिया जाता है हाँ पैरासीटामॉल दे दिया जाता है। तो ये सारी इस प्रकार से दवाइयों को दिया जाता है। अब आप लोगों को यहाँ पर बताऊंगा कि अगर किसी को ये प्रॉब्लम हो जाता है तब उसको ठीक करने के लिए कौन-कौन सी दवाइयाँ दिया जा सकता है। लेकिन शुरुआती में आप लोगों को ये बताना चाह रहा था कि अगर किसी को सर्दी जुकाम हो जाता है तो उनमें क्या-क्या प्रॉब्लम देखा जाता है, क्योंकि लक्षण को देख करके ही पता लगाया जाता है कि पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है। अगर पेशेंट बताते हैं आपको कि उनके नाक से बहुत ज़्यादा पानी गिर रहा है, गला खराब हो गया है, एकदम नाक जाम हो गया है, सर में दर्द भी हो रहा है, छींक भी बहुत ज़्यादा आ रहा है, बुखार हो गया है, तो इन सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए कौन सी दवाइयाँ दिया जाता है उसके बारे में चलिए हम लोग एक एक करके बात करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो मेडिसिन है उसको चलिए जानते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो मेडिसिन है वो है क्लेवम टैबलेट। थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं तो ये है क्लेवम 625। तो अगर किसी को सर्दी जुकाम हो जाता है तो उस केसेस में क्लेवम 625 दिया जाता है। इसके कंपोजिशन की बात करें तो इसमें पाया जाता है amoxicillin and potassium clavulanate tablet, जो कि इंडियन फार्माकोपिया का ये मेडिसिन होता है। अगर हम इनकी डोज के बारे में बात करें तो according to the patient condition एक एक टैबलेट दिन भर में दो बार इसको दिया जाता है, वो भी खाना खाने के बाद इसको दिया जाता है। तो ये बातें हो गई क्लेवम 625 टैबलेट के बारे में। उसी प्रकार से अगला जो मेडिसिन है दोस्तों वो है सिट्रीजिन टैबलेट। और आप सभी लोगों को पता है कि सिट्रीजिन टैबलेट जो है ये एक प्रकार का एंटी एलर्जिक मेडिसिन होता है। जो नए छात्र हैं वो लोग जान लीजिए कि ये क्या होता है एंटी एलर्जिक मेडिसिन। एंटी का मतलब क्या होता है? उल्टा काम करना, अपोजिट काम करना। एलर्जी का मतलब क्या होता है? एलर्जिक का मतलब क्या होता है? एलर्जी।
एलर्जी में बहुत ज़्यादा छींक आना, नाक से पानी बहना, सर में दर्द होना, ये एलर्जी होता है। और मेडिसिन का मतलब क्या होता है? दवा। तो इसको शुद्ध हिंदी भाषा में बोला जाता है, एलर्जी को ठीक करने वाली दवाइयों को बोला जाता है एंटी एलर्जिक मेडिसिन। तो एंटी एलर्जिक मेडिसिन में आता है लीवोसिट्रिजिन हो गया, सिट्रिजिन हो गया, तो ये सारी जो दवाइयाँ होती हैं एलर्जी की मेडिसिन होता है। जैसे कि थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं तो ये है सिटजीन टैबलेट, जिसके कंपोजिशन को पढ़ेंगे तो देखिए लिखा गया है सिट्रीजीन हाइड्रोक्लोराइड टैबलेट, जो कि 10 एमजी का ये टैबलेट है, इंडियन फार्माकोपिया का ये मेडिसिन है। इनके अगर डोज के बारे में बात करें तो एक एक टैबलेट दिन भर में दो बार दिया जाता है, वो भी खाना खाने के बाद। तो अगर मान लीजिए पेशेंट को जुकाम हुआ है, बहुत ज़्यादा छींक आ रहा है, नाक से पानी बह रहा है, तो उसको लिए दिया जाता है सिट्रीजीन टैबलेट, जो कि एलर्जी को ठीक करने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर ये मेडिसिन माना जाता है। तो ये आप लोगों को बस सिम्टम के बेसिस पर सारी दवाइयों को बता रहे हैं, जैसे कि नाक से पानी बह रहा है, बहुत ज़्यादा छींक आ रहा है, नाक जाम हो गया है, तो इस प्रकार से एलर्जी हो जाता है, जुकाम में एलर्जी भी हो जाता है और उस एलर्जी को ठीक करने के लिए एंटी एलर्जिक मेडिसिन को दिया जाता है। ये भी बात आप सभी लोगों को पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। तो अब आप लोगों को बताने जा रहे हैं अगले मेडिसिन के बारे में। तो दोस्तों जो अगला मेडिसिन है वो है डेक्सोमेथासोन टैबलेट। डेक्सोमेथासोन टैबलेट जो होता है ये शरीर में दर्द हो रहा है, जैसे सर में दर्द हो रहा है या फिर जाम हो गया है नाक को, स्वेलिंग हो गया है, तो इन सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए डेक्सोमेथासोन, जो कि डेकोडोन के नाम से भी फेमस होता है, इस टैबलेट को दिया जाता है। डेक्सोमेथासोन टैबलेट, जो कि ये भी टैबलेट आपका इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है। जो नए छात्र हैं थोड़ा सा यहाँ पर जान लीजिए कि ये फार्माकोपिया जो होता है ये तीन कैटेगरी में होते हैं, जैसे कि आईपी हो गया, जैसे कि बीपी हो गया, जैसे कि यूएसपी हो गया। तो अगर किसी भी दवा के नाम के बगल में आईपी लिखा गया है तो मतलब ये दवा इंडियन फार्माकोपिया का है, बीपी लिखा है तो मतलब ये दवा ब्रिटिश फार्माकोपिया का है, और यूएसपी लिखा मिल जाए तो मतलब ये दवा यूनाइटेड स्टेट फार्माकोपिया का है। तो मैंने आप लोगों को देखिए स्टार्टिंग में ही बताया है कि ये जो है एमोक्सिसिलिन, जो कि क्लेवम 625 के नाम से फेमस होता है, ये भी आपका इंडियन फार्माकोपिया का है। उसी तरह से यहाँ पर देखिए आप लोगों को सिट्रीजीन के बारे में बताएं, ये भी आपका इंडियन फार्माकोपिया का है, जो कि डॉक्टर रेड्डी कंपनी के द्वारा ये बनाया गया है। इसी तरह से आप लोगों को मैंने अगले मेडिसिन के बारे में बताया है, जो कि है डेक्सोमेथासोन, जो कि ये भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड पॉपुलर मेडिसिन होता है जुकाम को ठीक करने के लिए। तो उस केसेस में इसको भी दिया जाता है, जो कि ये भी आपका इंडियन फार्माकोपिया का मेडिसिन होता है। दोस्तों इसी तरह से मैं आप सभी लोगों के लिए एक बुक बनाया हूँ, जिस बुक का नाम है A to Z medicine book. ये जो दोस्तों बुक है ये टोटल छह सौ पेज का है, जिसमें आप लोगों को टोटल छियालीस चैप्टर मिल जाएंगे और साथ ही साथ आप लोगों को फ्री में पूरे बुक का छियालीस वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा हर एक चैप्टर का, जिसकी आप लोगों को मिल जाएगा मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये। ये बुक आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्मेट में व्हाट्सअप पर मिलेगा, जो कि आप कैसे लेंगे इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहां पर एक लिंक मिल जाएगा। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप व्हाट्सअप पर पहुंचेंगे, उसी नंबर पर आपको पेमेंट करना है, वहीं पर आपको बुक और पूरे बुक का वीडियो लेक्चर भी मिल जाएगा। जो लोग लेना चाहते हैं ले सकते हैं, जो लोग प्रैक्टिस करने वाले छात्र हैं जरूर इस बुक को परचेज करें, जिसमें हजारों प्रकार की दवाइयों का नॉलेज आपको मिल जाएगा। इनके डोज के बारे में बात करें कि ये डेकाडॉन जो कि डेक्सोमेथासोन टैबलेट होता है, इनका डोज क्या होता है तो according to the patient condition एक एक टैबलेट दिन भर में इसको दो बार दिया जाता है, वो भी खाना खाने के बाद इसको दिया जाता है। ये भी बात आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए बात करते हैं अगले मेडिसिन के बारे में।
दोस्तों जो अगला मेडिसिन है इसके बारे में तो 80% अगर मेडिकल के छात्र यहाँ पर देख रहे हैं तो 80% लोगों को तो इसके बारे में पता ही होगा, जिसका नाम है कम्बीफ्लाम टैबलेट। कम्बीफ्लाम टैबलेट क्या होता है, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं तब इसके बारे में हम लोग डिटेल समझते हैं। ये है दोस्तों कम्बीफ्लाम टैबलेट। कम्बीफ्लाम का क्या काम होता है उसको जानने के लिए हमको ये पढ़ना पड़ेगा। आइबुप्रोफेन, तो आइबुप्रोफेन जो होता है ये पेन को ठीक करने का काम करता है, और पैरासीटामॉल मिला हुआ तो इसका क्या काम होता है, इसका काम होता है कि ये फीवर को ठीक करने का काम करते हैं। तो अगर हमारे शरीर में दर्द हो रहा है, हमारे शरीर में बुखार भी है, टेम्परेचर भी बढ़ा हुआ है, तो उसको ठीक करने के लिए दिया जाता है कम्बीफ्लाम टैबलेट। कम्बीफ्लाम टैबलेट के यूज के बारे में अगर हम बात करें तो ये हेडेक, मतलब अगर किसी के सिर में दर्द हो रहा है तो उसको ठीक करने के लिए दिया जाता है, बुखार को ठीक करने के लिए दिया जाता है, बॉडी पेन मतलब शरीर में दर्द होने के लिए दिया जाता है। तो कम्बीफ्लाम का तीन काम होता है। पहला सिर दर्द को ठीक करना, ठीक, और दूसरा क्या काम होता है, दूसरा पैरासीटामॉल भी मिला हुआ है, मतलब ये बुखार को भी ठीक करने का काम करते हैं। और तीसरा क्या काम होता है, बॉडी पेन, मतलब शरीर के भी दर्द को ये ठीक करने का काम करते हैं पैरासीटामॉल और आइबुप्रोफेन टैबलेट, जो कि ये कम्बीफ्लाम के नाम से ज़्यादातर फेमस होता है। और ये जो टैबलेट है ये सनोफी कंपनी के द्वारा बनाया गया है। कलर को चेंज कर देता हूँ तब आपको क्लियरिटी दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है सनोफी, मतलब ये इस कंपनी के द्वारा बनाया गया है कम्बीफ्लाम टैबलेट। बात करें कम्बीफ्लाम टैबलेट का डोज क्या होता है, तो इसका डोज होता है एक टैबलेट दिन भर में इसको दो बार दिया जाता है, वो भी आफ्टर मील दिया जाता है। ये बीडी लिखा गया है, इसका मतलब आपको समझना चाहिए कि शॉर्ट वर्ड में दवाइयों के डोज को लिख दिया जाता है, जैसे कि ओडी हो गया, बीडी हो गया, टीडीएस हो गया, क्यूआईडी हो गया, एसओएस हो गया, या फिर एएम हो गया, या फिर बीएम हो गया। इन सारी चीज़ों का मतलब आपको पता रहना चाहिए। ओडी का मतलब होता है दवा को दिन भर में एक बार खाना है, बीडी का मतलब होता है दवा को दिन भर में दो बार खाना है, टीडीएस का मतलब होता है दवा को दिन भर में तीन बार खाना है, क्यूआईडी का मतलब होता है दवा को दिन भर में चार बार खाना है, एसओएस का मतलब होता है जब पेशेंट को जरूरत पड़े तब उसको दवा को खाना है। ये नहीं कि डेली खा रहे हैं डेली खा रहे हैं, नहीं। कुछ ऐसी दवा होती हैं जैसे कि आप अपने घर पर पैरासीटामॉल रखते हैं, तो क्या डेली खाते हैं? जब घर में किसी को बुखार होता है तब खाते हैं, तो उसको बोलते हैं कि ये एसओएस मेडिसिन है, समझ गए। एएम का मतलब होता है आफ्टर मील, मतलब दवा को खाना खाने के बाद खाना है, और बीएम का मतलब होता है बिफोर मील, मतलब दवा को खाना खाने के पहले खाना है। तो ये बहुत ही शॉर्ट वर्ड होते हैं जो कि आपको लिख लेना चाहिए अपने कॉपी में, और इसके बारे में हमेशा आपको नॉलेज रहना ही चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पर देखिए क्या लिखा गया है, एक टैबलेट एक दिन में दो बार खाना है, वो भी खाना खाने के बाद खाना है। वही लिखा गया one tablet BD in a day after meal. तो इसको शॉर्ट वर्ड में इस तरह से लिख दिया जाता है, जो कि आप सभी लोग मेडिकल के छात्र हैं, आप देखते हैं इसको समझ जाएंगे कि ये क्या कहना चाहता है यहाँ पर डोज में। ठीक, चलिए बात करते हैं इसी के साथ साथ इन दवाइयों में, जैसे किसी को मान लीजिए सर्दी जुकाम बुखार हो गया है, अब इस केसेस में आपने एंटीबायोटिक मेडिसिन दे दिया है, पैरासीटामॉल में कम्बीफ्लाम दे दिया है, एलर्जी की दवाइयाँ दे दिया है, तो मान लीजिए इतना सारा आपने दवा दे दिया है, उनमें से कोई भी दवा पेट में गैस्ट्रिक काज कर दिया है, तो उसके लिए गैस की भी दवाइयाँ दिया जाता है। और गैस की दवाइयाँ दिया जाता है तो कौन सी दिया जाता है, तो दोस्तों गैस की दवा में दिया जाता है रेनिटिडिन टैबलेट। तो इसके लिए मैंने आप लोगों को एक ट्रिक भी बताया था, जो नए छात्र हैं जान लीजिए कि गैस की दवाइयों के बारे में एक ट्रिक बताया था कि जिन मेडिसिन के अंत में प्राजोल आ जाए या फिर टिडीन आ जाए, वो सारी दवाइयाँ गैस की दवाइयाँ होती हैं। जैसे कि पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, तो ये जो दवा होता है पेंटाप्राजोल, ओमेप्राजोल, तो प्राजोल आ रहा है ना, तो इस प्रकार की दवाइयाँ जो होती हैं वो गैस की दवाइयाँ होती हैं। टिडीन की बात करें तो रेनिटिडीन हो गया, सिमिटिडीन हो गया, तो इसके भी अंत में टिडीन आ रहा है, तो ये दवाइयाँ जो होती हैं गैस की दवाइयाँ होती हैं। और इसी प्रकार से आप लोग इसको देखते ही बता देंगे कि ये जो एसी लाख 150 है इसका क्या काम होता है, तो इसके जानने के लिए आपको कंपोजिशन को पढ़ लेना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है टीडीन, टीडीन का मतलब होता है ये गैस की दवा होती है। और जस्ट इसके बगल में देखिए लिखा गया है आर एक्स, आर एक्स का मतलब क्या होता है? आर एक्स का मतलब होता है कि ये दवा जो होता है बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लेना चाहिए, ठीक, जो कि ये डेढ़ सौ एम जी का टैबलेट होता है। तो ये भी बातें हो गई। इनका डोज क्या होता है? इनका डोज होता है एक टैबलेट दिन भर में दो बार खाना है, वो भी खाना खाने के बाद। जिसका मेन काम क्या होता है, अगर हम इनके यूज के बारे में बात करें तो इनका यूज जो होता है, इनका काम होता है कि अगर किसी के पेट में गैस बन गया है, एसिडिटी हुआ है, पेट में जलन हो रहा है, पेट फूल गया है, तो उन सारी चीज़ों को ठीक करने के लिए दिया जाता है रेनिटिडिन टैबलेट, जो कि एसी लाख के भी नाम से ज़्यादातर जाना जाता है। समझ गए आप लोग? किसी को कोई डाउट तो नहीं ना है? एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा आप लोगों को। इसीलिए मैं बीच-बीच में आप लोगों को फार्मूले भी बता देते हैं, जिससे यहाँ पर देखते ही आप अनुमान लगा लिया कीजिए कि ये दवा किस काम में आता है। इसी तरह से बहुत सारे आपको फार्मूले बताए हैं। इसके लिए मैंने एक स्पेशल वीडियो भी बना दिया था कि दवाइयों का नाम कैसे याद करें, लेकिन हर जगह पर फार्मूला रखते हुए चलेंगे तो आपको वैसे भी याद हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पर फार्मूला रख दिया है टिडीन में, उसी के साथ साथ पराजोल वाला भी फार्मूला आपको बता दिए हैं कि पेंटाप्राजोल हो गया, ओमेप्राजोल हो गया, दोनों में पराजोल आ रहा है, रेनिटिडिन हो गया, सिमिटिडिन हो गया, ये गैस की दवाइयाँ होती हैं सारी की सारी। तो इसी तरह से आप भी याद करेंगे तो आपको भी हमेशा के लिए याद हो जाएगा, आप कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे कि ये दवा किस काम में आता है। अगले मेडिसिन के बारे में बात करें तो वो होता है विटामिन सी टैबलेट। तो दोस्तों ये एक ऐसा टेबलेट होता है जिसको चबा चबा करके, जैसे टॉफ़ी नहीं खाया जाता है उसी तरह से टॉफ़ी की तरह इसको भी खा लिया जाता है कि अगर किसी को सर्दी जुकाम बुखार हो जाता है तो उस केसेस में इसको भी दे दिया जाता है विटामिन सी को, जिसको एबोट कंपनी के द्वारा बनाया गया है, ठीक, जो कि ये ऑरेंज फ्लेवर का होता है। थोड़ा सा इसको और जूम कर लेता हूँ तो आप लोग देखिए, ये है विटामिन सी च्यूएबल टैबलेट, जो कि 500 सौ एम जी का ये टैबलेट होता है। च्यूएबल का मतलब जानते हैं क्या होता है? च्यूएबल का मतलब होता है कि इस दवा को, इस टैबलेट को चबा चबा करके इसको खाना है, एकदम टॉफ़ी की तरह, जैसे टॉफ़ी नहीं बच्चे खाते हैं उसी प्रकार से इस टैबलेट को खाया जाता है। इनका डोज क्या होता है? एक टैबलेट दिन भर में इसको केवल और केवल एक बार ही खाया जाता है। अब देखिए डोज में आपको ओडी बता दिया था, बीडी बता दिया था, टीडीएस बता दिया था, तो यहाँ पर आप लोग कंफ्यूज नहीं ना होंगे कि ओडी लिखा गया मतलब एक टैबलेट खाना है, वो भी दिन भर में एक बार खाना है, वो भी इसको खाया जाता है जब आप दिन भर में, जैसे दिन में आपने खाना खाया, खाना खाने के बाद इसको एक टैबलेट चबा चबा करके टॉफ़ी की तरह खा लिया जाता है, जो कि ये ऑरेंज फ्लेवर का होता है, बेकार भी नहीं लगता है, तो इसको आसानी से खा लिया जाता है। तो अगर किसी को सर्दी जुकाम हो जाता है, बुखार में तो आप लोगों को बता दिए कम्बीफ्लाम खा सकते हैं, नहीं तो पैरासीटामॉल स्पेशल भी खा सकते हैं। पैरासीटामॉल जो होता है पाँच सौ एम जी का भी आता है, इससे भी हाई डोज का आता है, बच्चों के लिए सिरप भी आता है।
तो ये सारी जो होती हैं, पैरासीटामॉल का काम भी बता दिया हूँ आप लोगों को कि ये फीवर को ठीक करेंगे, उसके बाद पेन को भी ठीक करने का काम करते हैं, इन सारी चीज़ों को ठीक करने का ये काम करते हैं। तो आज का मेरा यही काम था कि आप लोगों को बता दें कि अगर किसी को जुकाम हो जाता है तो उसको ठीक करने के लिए कौन कौन सी दवाइयाँ दिया जा सकता है। ठीक, तो आज का वीडियो आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, सभी लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी से आकर के बता दीजिए। अगर जितने लोग देख रहे हैं सभी लोगों को समझ में आया तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दें कि आज का वीडियो कैसा लगा। समझ में आया तो भी बताएं, नहीं समझ में आया तो भी बताएं, जिससे अगले वाले वीडियो में इससे भी बेहतरीन आपको समझाने की कोशिश करूं। दोस्तों एक बार और बता देता हूं, जो लोग हमसे इंस्टाग्राम में पर्सनल जुड़ना चाहते हैं तो वो लोग जुड़ सकते हैं। इंस्टाग्राम में जाकर के सर्च कर सकते हैं आप सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy, जो चैनल का पूरा नाम है। ये सो भी सर्च करेंगे तो नहीं मिलेगा, सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy जो चैनल का पूरा नाम है उसको सर्च करेंगे तो तुरंत मिल जाएगा। आप वहां पर हमें फॉलो करके आप हमसे वहां पर जुड़ सकते हैं। एक बात और देखिए, जो लोग टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं, अभी तक टेलीग्राम ग्रुप में नहीं जुड़े हुए हैं, जुड़ जाइए। वहाँ पर 6000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। तो उसके जुड़ने के लिए आप लोगों को सर्च करना पड़ेगा चैनल का नाम सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy, उसको सर्च करके आप लोग उस ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए। क्यों? क्योंकि यूट्यूब पर कोई भी वीडियो अपलोड होने से पहले आप लोगों को वहाँ पर नोटिस दे दिया जाता है, ये चीज़ आज यहाँ पर अपलोड होने वाला है। आप लोग भी वहाँ पर भी कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पर होता है complete. Thanks for watching video, like comment share and subscribe this channel.